उत्तर प्रदेश में आवारा पशुओं को लेकर के विपक्ष सरकार से लगातार सवाल करता रहा, लेकिन सरकार ने एक मियाद बनाई थी। लेकिन लगातार इन मामलों में किस तरीके से काम हो रहा है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ में पशुधन विकास मंत्री धर्मपाल सिंह जी हैं। सर, ये बताइए किस तरीके से आप जो है छुट्टा जानवर की समस्या को खत्म करेंगे? लगातार आपने अभियान भी चलाया था, गौशालाएं बनाई थी, लेकिन आप बरेली पहुंचे थे, आपने समीक्षा की थी, अभी भी आप सेटिस्फाइड नहीं है जिस तरीके की चीजें।
देखिए, उत्तर प्रदेश में योगी सरकार की प्राथमिकता है, जिसे विपक्ष छुट्टा पशु कहता है। योगी सरकार की प्राथमिकताओं में वो निराश्रित गौवंश है। <clears throat> ऐसे निराश्रित गौवंश को आश्रय स्थल पर पहुंचाकर उन्हें पहुंचाना ही नहीं, उनके रहने के साथ साथ उनके चारे का प्रबंध करना, उनके रहने का प्रबंध करना, पानी का प्रबंध करना, प्रकाश की व्यवस्था करना और जो गौशालाएं बनी हैं उन गौशालाओं का विस्तारीकरण करना और अभी कुछ जल्दी है तो कुछ स्थानों पर नगरों में नगर विकास मंत्री माननीय शर्मा जी से ही बात हुई है, टेम्परेरी गौशालाएं बनाना और जिलों पर भी टेम्परेरी गौशालाएं बनाकर हम एक नवंबर से 31 दिसंबर तक पूरे विस्तार के साथ निराश्रित गौवंश को जो किसानों के खेतों में, सड़कों पर, गलियों में, शहरों में दिखाई देते हैं, उन्हें समयबद्ध पकड़वा कर इन गौशालाओं में पहुंचाने का काम करेंगे। गौशालाओं बनाने का बजट भी जारी कर दिया है, निर्माण भी शुरू हो गया है। तो निश्चित रूप से ऐसी प्राथमिकताओं में हमारी आवश्यकता है, सरकार की व्यवस्था भी है कि ये जो निराश्रित गौवंश है किसानों के खेतों में, सड़कों पर दिखाई ना दे।
सर, आपका अनुमान क्या है विभाग की तरफ से, लगभग कितने अभी भी आवारा पशु हैं उत्तर प्रदेश में जिन पर नियंत्रण करना है, जो आंकड़ा है वो क्या कहता है फिलहाल के तौर पर?
देखिए, आंकड़ा जो कुछ भी हो, हमारे हिसाब से जो जमीन की हकीकत है, अभी तीन चार लाख गायें बाहर हैं जो सड़कों पर दिखाई देती हैं, खेतों में दिखाई देती हैं।
सर, एक सवाल और है, जिस तरीके से कुछ घटनाएं भी हाल में हुई थी, निगोहा में एक घटना हुई थी गोसाईगंज में, जहां पर दो आ, सगे भाइयों की एक जानवर से टकराने से मौत हो गई। आ, लगातार इस तरीके के मामलों में आपको लगता है कि एक कोऑर्डिनेशन भी चाहिए ताकि अगर कोई शव है तो उसको आप सही समय पर पहुंचा दिया जाए?
देखिए, सड़क पर दुर्घटनाएं हो रही हैं, माननीय मुख्यमंत्री भी चिंतित हैं। कल उन्होंने कैबिनेट में भी इसकी विस्तार से चर्चा की थी। सच में पशुओं का और मनुष्यों का बहुत गहरा संबंध है। अब वर्तमान समय में यही चिंता है, मनुष्यों में पशुता आ गई और पशुओं में क्रूरता आ गई। पहले पशु मर जाता था, गाय भैंस, तो व्यक्ति परिवार में शोक मनाता, रोता था, खाना नहीं खाता था। आज गाय दूध देती है तब तक रखेंगे, दूध नहीं देती है तब छोड़ देंगे। तो मेरा निवेदन है, समाज से भी विशेष अनुरोध है, आपके इस चैनल के माध्यम से दूध देने के बाद गायों को छोड़ना बंद करें। सरकार पूरा बजट भी इस पे खर्च कर दे, जब तक समाज खड़ा नहीं होगा तब तक ये व्यवस्था हल नहीं होगी और समाज खड़ा होगा। अभी हमने अपनी विधानसभा में, आंवला विधानसभा है मेरी, जन्माष्टमी के अवसर पर भगवान कृष्ण की पूजा कराना और गाय की पूजा कराना एक नारा दिया था कि महिलाएं दो मुट्ठी आटा गौग्रास के नाम से मेरा देश मेरे गांव के लिए अमृत कलश में एक चुटकी मिट्टी लेकर आए। तो इस पचास गांव में मेरा जाना हुआ और इस पचास गांव में कम से कम बीस पच्चीस कुंटल तो आटा इकट्ठा हो गया होगा, जिसमें मैंने गौशाला में पहुंचा दिया और नौ लाख रुपया आया। लोगों ने एक एक गाय गोद ली पचास गांव में और वो रुपया मैंने जिलाधिकारी बरेली के खाते में जमा कर दिया है। और ये सत्तर गायें जिन्हें निराश्रित घूम रही हैं, उन्हें एक गौशाला में पहुंचाकर इसी रुपए से उनका पालन पोषण करेंगे तो समाज भी खड़ा होगा। हम इन अभियानों के माध्यम से समाज को खड़ा करने का भी प्रयास करेंगे।
सर, आपने समाज की भागीदारी की बात की, लेकिन अखिलेश यादव लगातार आपको हाशिए पर लिए हुए हैं। वो बार बार इस बात का जिक्र करते हैं, प्रतापगढ़ पहुंचे तब भी उन्होंने कहा कि मुझे रास्ते पर सांड नजर आता है, इनकी संख्या पाँच सौ नहीं रात में पांच हजार हो जाती है। ये जो विपक्ष का लगातार आप पर सवाल है, उसको आप कैसे देखें?
देखिए, विपक्ष के पास कोई मुद्दा तो है नहीं, और यदि मैं कहने लगूं कि योगी सरकार को तो छह वर्ष हुई है और ये मुद्दा कोई छह वर्ष में तो इतना भयंकर सांड बन नहीं जाता। बछड़ा जो छोड़ते हैं लोग, हम अब बधियाकरण की व्यवस्था कर रहे हैं, तो ये उन्हीं की जो समस्या दी हुई है, हम उसी का निराकरण करने का प्रयास कर रहे हैं जो पिछली सरकारों ने जिसको छोड़ा है। ये अब मैं कहूंगा तो अतिशयोक्ति होगी, ये सब उन्हीं के दिया हुआ संकट है।
सर, आखिरी सवाल है, कब तक की डेडलाइन आपने निर्धारित की, इस साल के अंत तक स्थिति उत्तर प्रदेश में कितनी बेहतर होगी?
इकतीस दिसंबर तक उत्तर प्रदेश की स्थिति बहुत बेहतर होगी।
साफ तौर पर इस पूरे मामले को लेकर के बात की है। उनका दावा है कि इस अभियान के जरिए बड़ी संख्या में आवारा पशुओं को नियंत्रित करने का काम होगा। हालांकि विपक्ष लगातार इस मामले पर तूल देता नजर आता है। लखनऊ से कैमरामैन रोहित के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।